अभिवादन स्वीकार करें, मैं हूं Manisha और आप देख रहे हैं चैनल अनफोल्डिंग फैक्ट्स। साथियों, अगर आपने फिल्म पुष्पा देखी है तो उसमें जिस जंगल की कहानी बताई गई है उसका नाम है शेषाचलम। यह जंगल बेहद खास है और यह लाल चंदन के जंगलों के तौर पर जाना जाता है। तो आज की वीडियो में हम फिल्म के हीरो अल्लूअर्जुन के बारे में नहीं बल्कि लाल चंदन के जंगलों की खासियत के बारे में जानेंगे। जानेंगे कि ये लाल चंदन की लकड़ी इतनी खास क्यों है कि तस्कर अपनी जान की बाजी लगा देते हैं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। भारत में विशेष स्थान पर पाई जाने वाली लाल चंदन की लकड़ी का विशेष महत्व है। इसका वैज्ञानिक नाम pterocarpus santalinus है। यह दुनिया में काफ़ी दुर्लभ है। लाल चंदन के वृक्ष भारत में आंध्र प्रदेश के शेषाचलम जंगलों में पाए जाते हैं। ये लकड़ी इतनी कीमती होती है जिसकी वजह से काफ़ी खून खराबा भी हो चुका है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन पेड़ों की सुरक्षा के लिए वर्ष 2015 से special task फ़ोर्स की तैनाती की गई है। तमिलनाडु की सीमा से लगे आंध्र प्रदेश के चार जिलों नेल्लोर, कुरनूल, चित्तूर, कडप्पा में फैली शेषाचलम की पहाड़ियों में ही लाल चंदन के पेड़ उगते हैं। इन पेड़ों की ऊंचाई 8 से 11 मीटर तक होती है। यह पौधों से पेड़ बनने में लगभग 15 वर्ष का समय लेते हैं। इसकी लकड़ी की डेंसिटी काफ़ी अधिक होने के कारण यह पानी में डूब जाती है और यही लाल चंदन की लकड़ियों की पहचान है। लाल चंदन को उसकी गुणवत्ता के आधार पर ए, बी और सी ग्रेड में बांटा गया है। शेषाचलम के पहाड़ों पर यूरेनियम, आयरन, ग्रेफाइट और कैल्शियम मौजूद है। इसके कारण यहाँ उगने वाले लाल चंदन के पेड़ों की गुणवत्ता काफ़ी अधिक होती है। लाल चंदन के पेड़ का काफ़ी धार्मिक महत्व भी है। शैव व शाक्य मत को मानने वाले पूजा में इस लकड़ी का प्रयोग करते हैं। लाल चंदन में सफ़ेद चंदन की तरह कोई सुगंध नहीं होती। यह काफ़ी गुणकारी होता है। औषधीय गुणों के साथ ही इसका प्रयोग सुंदरता को निखारने के लिए भी किया जाता है। महंगे फर्नीचर, सजावट के काम के लिए भी लाल चंदन की लकड़ियों की काफ़ी डिमांड है। इसके साथ ही शराब और कॉस्मेटिक में भी इसका पूरा प्रयोग किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी कीमत काफ़ी अधिक है। अंतर्राष्ट्रीय समझौते के तहत भारत पर लाल चंदन के पेड़ों की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। सरकार ने वर्ष 2015 में तस्करी पर लगाम लगाने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है। pterocarpus santalinus को IUCN द्वारा एक इंडेंजर्ड स्पीशीज के रूप में चिन्हित किया गया है। यह पहाड़ी क्षेत्रों में सेमी एरिड क्लाइमेटिक कंडीशन में उगाया जाता है। इसकी खेती ऐसी जगह नहीं हो सकती जहां पानी का जमाव होता है। लाल चंदन के पेड़ दुनिया भर के लिए काफ़ी दुर्लभ हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार एक किलो चंदन की लकड़ी की कीमत नब्बे हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक बताई जाती है, यानी एक क्विंटल की कीमत नौ करोड़ से लेकर पंद्रह करोड़ रुपए तक हो जाती है।
फर्नीचर, सजावटी सामान, पारंपरिक वाद्य यंत्रों के लिए इसकी हाई डिमांड रहती है। इस लकड़ी की सबसे ज़्यादा मांग चीन में है। चीन के अलावा सिंगापुर, जापान, यूएई समेत कई देशों में इन लकड़ियों की हाई डिमांड होती है। विदेशों में इतनी डिमांड होने के कारण इसकी तस्करी में बड़े बड़े सिंडिकेट इन्वॉल्व होते हैं, जो सड़क, जल और वायु मार्ग का प्रयोग करते हैं। पकड़े जाने से बचने के लिए कई बार तस्कर इसका पाउडर बनाकर ले जाते हैं। लाल चंदन से करीब 1200 प्रतिशत का लाभ होने की वजह से तस्कर अपनी जान जोखिम में डालकर हर साल 2000 टन लाल चंदन चेन्नई, मुंबई, तूतीकोरन और कोलकाता पोर्ट तथा नेपाल और तिब्बत के रास्ते चीन पहुंचाते हैं। वे लकड़ी को एस्बेस्टस की चादरों, सरसों की खली, नारियल के रेशे और नमक के बीच में छिपाकर एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाते हैं। तस्करी करते समय पकड़े जाने पर 11 वर्ष जेल का भी प्रावधान है। आंध्र प्रदेश के वन विभाग की वेबसाइट के अनुसार चीन, जापान, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, यूएई और कुछ पश्चिमी देशों के करीब 400 व्यापारी नीलामी में लाल चंदन की बोली लगाते हैं। इसमें लगभग 150 चीनी कारोबारी होते हैं। चीन में चौदहवीं शताब्दी के मध्य तक राज करने वाले मिंग वंश में इसकी काफ़ी मांग थी। वहीं जापान में भी इसकी काफ़ी मांग थी। वहाँ शादी के वक्त दिए जाने वाले पारंपरिक वाद्य यंत्र शमीशेन बनाने के लिए लाल चंदन का प्रयोग होता था, लेकिन ये परंपरा धीरे धीरे खत्म हो रही है। दुर्लभ लाल चंदन अपने ध्वनिक गुणों के लिए अत्यधिक मूल्यवान है और इसका उपयोग ज़्यादातर संगीत वाद्य यंत्र बनाने के लिए किया जाता है। तो ये थी शेषाचलम के जंगलों में पाए जाने वाले दुर्लभ लाल चंदन के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।